Now we will discuss assumptions of play therapy. देखिए, play therapy is the latest phenomena कि भाई आप खेल के ज़रिए बच्चों के मुख्तलिफ जो जज्बाती और उनके मुआशरती मसाइल हैं, सोशल और इमोशनल प्रॉब्लम जो हैं, उनको आप रिज़ॉल्व कर सकते हैं, उनके डिप्रेशन को रिज़ॉल्व कर सकते हैं, उनके एग्रेशन को रिज़ॉल्व कर सकते हैं। तो प्ले सिर्फ बच्चों के जो इनर थॉट्स हैं उनके बाहर लाने का ही तरीका नहीं, बल्कि बहुत से उनके मसाइल को हल करने का भी एक तरीका है। तो the field of play therapy continues to evolve as a key approach to resolving children psychosocial difficulties. तो हम इस थेरेपी को बच्चे के जितने साइकोसोशल प्रॉब्लम्स हैं उनको हल करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये क्या है? ये प्ले थेरेपी की एजम्पशन है, यानी हम समझते हैं कि प्ले थेरेपी क्यों ज़रूरी है बच्चों के लिए, क्योंकि इसके ये ये नताइज हैं, जिनमें से अगली बात ये है कि जो खेल है वो बच्चों में एक स्ट्रॉन्ग ड्राइव या शौक पैदा करता है, बड़ा स्ट्रॉन्ग मोटिवेशन पैदा करता है। और फिर जो आपके जैसे हमारे पोटेंशियल हैं बच्चे के, फिज़िकल पोटेंशियल हैं, उसके इमोशनल पोटेंशियल हैं, उसके सोशल पोटेंशियल हैं, वो लोगों से बात कर सकता है, वो उछल कूद कर सकता है, कम्युनिकेट कर सकता है। ये सारी चीज़ें तब तक सामने नहीं आएंगी जब तक उसको फ्री प्ले का मौका नहीं मिलेगा। तो हमारी एजम्पशन ये है कि इससे बच्चों के जो स्ट्रेंथ्स हैं वो सामने आते हैं। Play expresses children's inner world, तो जो आपके इनर थॉट्स हैं, फीलिंग्स हैं, आपकी स्ट्रगल्स हैं, परसेप्शंस हैं, जो कुछ आपको मुश्किल, आसान, बुरा, अच्छा लगता है, आप खेल के दौरान उसका इजहार करते हैं। So play is a form of communication. देखिए, कम्युनिकेशन यहाँ पे साथियों के साथ भी है, पेरेंट्स के साथ भी है, टीचर्स के साथ भी है, और ये कम्युनिकेशन टॉयज़ के साथ भी है। वो ऑब्जेक्ट्स जो आपके इर्द गिर्द फ्री प्ले के लिए हैं, बच्चे उनसे भी बातें करते हैं, बच्चे खुद से भी बातें करते हैं। फिर इससे सोशल बॉन्ड बनता है। अगर वो पीयर्स के ज़रिए खेल रहे हैं, के साथ खेल रहे हैं, पेरेंट्स के साथ खेल रहे हैं, कोई भी ऐसा प्लेमेट है, तो एक सोशल बॉन्ड जो है वो बनेगा। फिर इसका फ्रीइंग इफेक्ट है, जिसको हम इसलिए प्ले थेरेपी को सबसे ज़्यादा रिकमेंड करते हैं कि भाई जो मेरे अंदर इस वक्त प्रेशर्स हैं, दबाव है, ख्वाह वो महरूमी का है, डिप्रेशन का है, सोशल है, फिज़िकल है, उसको मैंने निकालना है। कई दफ़ा आपने देखा होगा बच्चा खाम खा सोफ़ों पे और इधर उधर उछल उछल के तो अपनी एनर्जी को वेस्ट कर रहे होते हैं, और अगर कोई बड़ा कह देता है हाँ भाई कितनी दफ़ा हम जंप करेंगे, चलो आओ जंप करते हैं, बड़े जोश व खरोश से वो जंप करते रहेंगे, फिर एक वक्त आएगा थक के बैठ जाएंगे। तो ये जो एनर्जी है ये उनके अंदर मौजूद है, इसको बाहर लाने, कंज्यूम करने के लिए भी हमें फ्री प्ले की ज़रूरत पड़ती है। फिर हम कहते हैं कि बच्चे प्ले, प्ले के ज़रिए अपने प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करते हैं। छोटे छोटे प्रॉब्लम्स वो खुद ही क्रिएट कर सकते हैं खुद ही उनको रिजॉल्व भी कर सकते हैं। मुझे अपने टॉय को कैसे करना है, कहाँ चलाना है, ज़मीन पे चलाना है, किसी और जगह चलाना है, किसकी किससे टक्कर करनी है, क्यों करनी है, उनके पास काफ़ी लॉजिक्स होती हैं जब वो अपने खेल में मशगूल होते हैं। सबसे बड़ी बात यह है, बल्कि एजम्पशन ये है कि बच्चे जब खेलते हैं तो उनकी जो पावर है वो उसको हम वो डिस्पोज कर सकते हैं, और फिर ये कि सेल्फ कंट्रोल भी उनका पैदा होता है। मतलब उनको पता है कि अगर उनको कोई कैरेक्टर जो है वो रेप्लिकेट करना है, इमिटेट करना है, तो कैसे अपने जज्बात पे काबू पर पा के वही शख्स या वही चीज़ बनने की कोशिश करना है जो वो प्ले के अंदर डिपिक्ट करना चाहते हैं। तो फिर ये कि देखिए खेल जो है वो बहुत से कॉन्टेक्स्ट में होता है, कभी कैरेक्टर्स के साथ, कभी टॉयज़ के साथ, कभी पीयर्स के साथ, कभी पेरेंट्स के साथ, कभी अकेले में, कभी कुछ ड्रॉ करके, बना के, ख़ुद से बिल्ड करके। तो खेल की जितनी शक्लें हैं, हर शक्ल बच्चे को कहीं ना कहीं आउटलेट देती है, यानी जिससे उसकी बाहर आने आने वाली सलाहियतें जो हैं वो जगह पाती हैं, उनको विंडो मिलती है। अब जब उनको विंडो मिलती है तो वो फिर अपने आप को फ्री महसूस करता है। और हमारी जितनी भी प्ले थेरेपीज़ हैं वो इस चीज़ पे बिलीव करती हैं कि हम बच्चों को जब इस तरह के जो पुश्ड आइडियाज़ हैं, जो फीलिंग्स हैं या प्रेशर्स हैं, उनसे जब उसको आज़ाद करेंगे तो वो एक बेहतर इंसान के तौर पर नशोनुमा पा सकेगा।